तो फ्रेंड्स एक छोटी सी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। तो प्रॉब्लम ये है, जैसे हम प्रोफाइल पे आ जाते हैं, हमने कोई थ्रेड अकाउंट बनाया होता है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो नंबर है यहाँ पे दिख जाता है। अब यहाँ पे जैसे हम क्लिक कर देते हैं तो कोई भी यहाँ पे जैसे आता है एंड वो यहाँ पे क्लिक कर देता है। तो फ्रेंड्स व्यू थ्रेड प्रोफाइल के ऊपर वो क्लिक करता है एंड जैसे क्लिक कर देता है तो वो थ्रेड के आपके प्रोफाइल पर आ जाता है। तो फ्रेंड्स प्रॉब्लम ये आ जाती है कि यहाँ पे हम जैसे आ जाते हैं इस पर क्लिक कर देते हैं तो फ्रेंड्स नीचे ऑप्शन है हाइड बैच, तो इस पर आपने क्लिक किया होगा तो ये ऑप्शन मतलब ये वाला आईडी, ये वाला नंबर यहाँ से गया होगा। वीडियो में यही जानेंगे कि इसे आप फिर से बायो पर कैसे लगा सकते हैं एंड इस प्रॉब्लम का क्या सॉल्यूशन है वो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को देखने के बाद फिर से आपको कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं इस टॉपिक के बारे में। ओके, तो ध्यान से वीडियो को देखिए। वीडियो हेल्पफुल लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। वीडियो देखते हैं बट लाइक नहीं करते हो, लाइक ज़रूर करना। वैसे जैसे लाइक करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे भी क्लिक करना, जिससे इस तरह के सही वीडियो ये आपके सामने आ जाए। ओके, तो चलिए without any wasting your time जानते हैं तरीका। तो चलिए सीधे पॉइंट पे आते हैं एंड सॉल्यूशन जानने से पहले कुछ बातें मैं आपको बताना चाहूँगा। जैसे आप इस वाले आईडी के ऊपर क्लिक कर देते तो पहली बात बताना चाहूँगा, ये कोई आईडी नहीं है, ये सिर्फ एक नंबर है। इस नंबर पे आपने थ्रेड एप्लीकेशन को ज्वाइन किया है, प्रोफाइल सेटअप किया है। तो फ्रेंड्स एक बात यहाँ पे लिखी है, जैसे कि यहाँ पे लिखा है this temporary badge lets your followers, तो ये आपके फॉलोअर्स के लिए टेम्परेरी बैच है, मतलब ये कभी भी हाइड हो सकता है। नीचे लिखा है जैसे कोई आपके प्रोफाइल पे आता है एंड इस पे क्लिक कर देता है तो वो डायरेक्टली आपके प्रोफाइल में जाएगा थ्रेड ऐप के। तो फ्रेंड्स ये टेम्परेरी है एंड यहाँ से आप इसे हाइड कर देंगे। यहाँ से जैसे हाइड बैच पे क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन आपको फिर से नहीं मिलने वाला है। फिर भी आपको कुछ सोल्यूशन ही चाहिए तो मैं सोल्यूशन देना चाहूँगा। चलिए सीधा सोल्यूशन की बात करते हैं। तो सोल्यूशन बड़ा सिंपल है। यहाँ पे आपको क्या करना है, जैसे आप प्रोफाइल पे आ जाते हैं तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जिस आईडी पे शो नहीं हो रहा है तो उस आईडी को पहले स्विच करिए। एग्जाम्पल इस वाले आईडी के ऊपर शो नहीं हो रहा है, मतलब यहाँ से मैंने हाइड किया है। तो फ्रेंड्स अब आपको क्या करना है, यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे थ्रेड का ऑप्शन आ जाएगा, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे गेट threads के ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे वो वाले आईडी यहाँ पे शो होगी। सिंपली यहाँ पे इस वाले आईडी के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको थोड़ी देर वेट करना है। जैसे वेट करते हैं यहाँ पे प्रोफाइल पर आ जाना है। तो जैसे आप यहाँ पे प्रोफाइल पे आ जाते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक ऑप्शन है शेयर प्रोफाइल, तो इस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पे एक लिंक आपको मिल जाएगी प्रोफाइल की, इसे आपको कॉपी करना है। जैसे कॉपी करेंगे, कॉपी करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको instagram में आना है इस वाले आईडी पे एंड जैसे यहाँ पे आ जाते तो फ्रेंड्स प्रोफाइल पे आ जाइए। अब यहाँ पे आने के बाद एडिट प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऐड लिंक का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक कर देंगे यहाँ पे ऐड एक्सटर्नल लिंक का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे जो हमने लिंक कॉपी की थी वो यहाँ पे सिंपली पेस्ट करना है। जैसे पेस्ट करेंगे यहाँ पे आपको टाइटल में डाल देना है threads. अब जैसे यहाँ पे डालेंगे यहाँ पे राइट पर क्लिक करना है।
अब जैसे राइट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे मैं बैक आता हूँ एंड यहाँ पे मैं फाइनल राइट पर क्लिक कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स अब जैसे कोई भी बंदा आपके प्रोफाइल के ऊपर आ जाएगा तो वो लिंक यहाँ पे चेक करेगा एंड वो जान सकेगा एंड उसको तुरंत पता चल जाएगा कि आपका थ्रेड पे अकाउंट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिंक भी शो हो रही है। कोई भी बंदा यहाँ पे उस वाले लिंक पे क्लिक कर देता है, डायरेक्टली थ्रेड के पेज पर आ जाएगा। बट यहाँ पे भी एक प्रॉब्लम है, उसका भी सोल्यूशन बताने वाला हूँ। अब जैसे कोई भी यहाँ पे प्रोफाइल पे आ जाता है एंड यहाँ पे क्लिक कर देता है तो वो आपके बड़े आसान से थ्रेड के प्रोफाइल पर जाएगा एंड यहाँ पे वो आपकी प्रोफाइल चेक कर पाएगा। एंड यहाँ से फॉलो करने का कुछ ऑप्शन यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके, ओके, तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन आपको नहीं दिया है। तो इस स्थिति में आपको क्या करना है फ्रेंड्स, एक एप्लीकेशन है, सॉरी एक वेबसाइट है जिसका नाम है फायरबेस, गूगल का है। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, डायनामिक लिंक तैयार करनी है, क्रिएट करनी है, जिससे वो लिंक आप जैसे यहाँ पे आ जाते हो instagram में, आपको क्या करना है, यहाँ पे instagram में आना है एंड यहाँ पे एडिट प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद लिंक के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे एक्सटर्नल लिंक में वो डायनामिक लिंक पेस्ट करना है, जिससे एप्लीकेशन डायरेक्टली ओपन हो जाएगा थ्रेड ऐप, जहाँ पे बायो से बड़ी आसानी से कोई भी आपके प्रोफाइल पर जा सकेगा। एक बात क्लियर करना चाहूँगा, जैसे आप हाइड बैच करते हो तो कोई भी ऐसा तरीका नहीं है जहाँ पे आप बड़ी आसानी से इसे फिर से ला सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में मैंने यहाँ पे ये तरीका आपको बता दिया। तो तरीका हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें एंड डायनामिक लिंक या डायरेक्ट जो लिंक होती है जहाँ पे एप्लीकेशन डायरेक्टली ओपन होता है उसके रिलेटेड अगर आपको डिटेल में वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। जैसे कमेंट करते हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे ज़रूर क्लिक करना, जिससे कमेंटेड वीडियो आप देख सके। अब और कुछ जानकारी जानना है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। एंड अकाउंट रिकवरी के रिलेटेड कोई वीडियो देखना है तो फ्रेंड्स स्क्रीन के ऊपर प्लेलिस्ट है, इसमें से एक कोई भी वीडियो चेक कर सकते हैं। कोई वीडियो नहीं है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। धन्यवाद फ्रेंड्स, अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए। Thank you, thanks for watching this video.